हेलो एवरीवन, स्वागत है एक और नए वीडियो में, जिसके माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Morpho RD service device को अपने smartphone से कनेक्ट करेंगे। देखिए, जितने भी लोग सहज जन सेवा केंद्र चलाते हैं वह ईजिली किसी ना किसी बायोमेट्रिक डिवाइस का प्रयोग करते हैं किसी भी कस्टमर का aeps के थ्रू transaction करने के लिए। तो आज की इस वीडियो में बेसिकली हम समझेंगे कि जो Morpho RD service device है biometric authentication के लिए, उसे हम कैसे अपने smartphone से कनेक्ट करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम अपने मोबाइल का सेटिंग ओपन कर लेंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे कि OTG। नेक्स्ट हम अपने smartphone का जो OTG connection है उसे हम इनेबल कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि मेरे smartphone का OTG connection enable हो गया। नेक्स्ट इसके बाद हम अपना प्ले स्टोर application ओपन करेंगे और यहाँ पर एक application सर्च करेंगे Morpho RD service. Next हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए, इस application को ईजिली आप अपने smartphone में इंस्टॉल कर लेंगे या फिर इस application का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से ईजिली आप उस application को इंस्टॉल कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि ये जो application है वह मेरे smartphone में इंस्टॉल हो चुका है। अब हम इसे ओपन पर क्लिक करेंगे। देखिए, अब आप इस application को ओपन करने के लिए अलाउ कर देंगे। देखिए, आपका ये जो application है वह ओपन हो गया। नेक्स्ट इसके बाद जो मेरा Morpho RD service device है उसे हम अपने smartphone से कनेक्ट करेंगे। देखिए, जब आप इसे कनेक्ट करेंगे तब आपके सामने यहाँ पर ये बोला जाएगा कि open Morpho SCL RD service device to handle, और यहाँ पर आपके इस डिवाइस का मॉडल नंबर दिया होगा। नेक्स्ट हम इसे टिक करके ओके को क्लिक कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि जो आपका बायोमेट्रिक डिवाइस था वो आपके इस application से ईजिली रजिस्टर्ड हो चुका है। अब मैं लाइव आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे यह application काम करता है ड्यूरिंग aeps transaction. मतलब कि जब आप aeps के थ्रू किसी भी कस्टमर का बैलेंस इंक्वायरी कर रहे हो या फिर मिनी स्टेटमेंट देख रहे हो या फिर उनके अकाउंट से कैश विड्रॉल कर रहे हो तो कैसे यह डिवाइस वर्क करता है। इसके लिए मैं अपना रैपी पे application ओपन कर लेता हूँ। देखिए, रैपी पे एक ऐसा application है जिसके थ्रू मैं किसी भी कस्टमर का aeps के थ्रू transaction कर सकता हूँ। नेक्स्ट, इस application को ओपन करने के लिए मैं इसे अपने फिंगर से ऑथेंटिकेट कर लूँगा। देखिए, मेरा जो रैपी पे application है वह ओपन हो चुका है।
नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है aeps। अब हम इसे क्लिक करेंगे। देखिए अब आप देख सकते हैं कि अप साइड में दिया हुआ है balance inquiry, cash withdrawal, mini statement, Aadhaar पे। अब आप इजीली किसी के भी थ्रू जो करना चाहते हैं उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो मान लीजिए मुझे मिनी स्टेटमेंट देखना है किसी भी कस्टमर का, तो मैं यहाँ पर मिनी स्टेटमेंट को सेलेक्ट कर लूँगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम डिवाइस सेलेक्ट करेंगे। तो देखिए ये जो मेरा डिवाइस है वह मार्फो एल जीरो है, तो मैं यहीं से इसे सेलेक्ट कर लूँगा अपने बायोमेट्रिक डिवाइस को। नेक्स्ट जिस कस्टमर का मुझे मिनी स्टेटमेंट देखना है आधार के थ्रू, उसका हम यहाँ पर आधार नंबर फिल कर देंगे। नेक्स्ट मोबाइल नंबर फिल कर देंगे और यहीं से बैंक भी सर्च कर लेंगे जिस बैंक में उनका अकाउंट हो। तो देखिए इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक है, तो हम इसे यहीं से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इसे हम टिक कर देंगे। नेक्स्ट डाउन साइड दिया हुआ है कैप्चर, अब हम इसे क्लिक करेंगे और यहीं से ईजिली उस कस्टमर का फिंगरप्रिंट को कैप्चर कर लेंगे। नेक्स्ट सबमिट को क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि जिस कस्टमर का आप बैलेंस इंक्वायरी कर रहे थे उनका यहाँ पर मिनी स्टेटमेंट शो कर रहा है। अब आप इजीली इन सारे स्टेप्स को फॉलो करके अपने Morpho RD service device को अपने smartphone से कनेक्ट कर सकते हैं। एट लास्ट अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। So thanks for watching this video.